स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो Computer Wednesday में। आज हम लोग बात करेंगे Intel Arc Graphics के बारे में, तो आइए समझते हैं। तो सबसे पहले समझिए कि हुआ क्या। तो हुआ ये कि intel बहुत लंबे टाइम से ग्राफिक्स यूनिट बना रहा है जो कि आई gpu के कैटेगरी में आता है, यानी कि प्रोसेसर के अंदर लगा रहता है। तो उनके पास एक्सपीरियंस है काफ़ी अच्छा खासा, काफ़ी लंबा एक्सपीरियंस है, शुरू से ही ये कर रहे हैं। लेकिन बात यह था कि डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड धीरे, मतलब स्टार्टिंग में पहले सिर्फ नौटंकी माना जाता था, फिर देखते देखते वो इंपॉर्टेंट हो गया। और हिसाब ये समझिए कि अभी वो कूल थिंग में है, यानी कि बहुत ज़्यादा पैसा बनता है। जो भी कंपनी इसको अच्छे से कवर कर ले, चाहे वो nvidia हो चाहे amd हो, बढ़िया से पैसा छापती है। और ये समझिए कि ऐसा नहीं कि सिर्फ गेमर्स खेलते हैं, ये बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है कि gpu गेमर्स यूज़ करते हैं ना, रेंडरिंग फार्म में यूज़ होता है, आपका डेटा सेंटर्स में यूज़ होता है, जहाँ पे भी बहुत भरपूर मात्रा में कंप्यूटेशन होता है, यानी कि सुपर कंप्यूटर्स में लगाए जाते हैं, पाँच पाँच छः छः हज़ार ग्राफिक्स कार्ड लगाए जाते हैं। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि आज के टाइम में डेटा सेंटर्स में ये बहुत ज़्यादा पैसा छापता है, तो हर कंपनी इस पर घुसना चाहती है कि भैया ये मार्केट हम थोड़ा लेना चाहते हैं। तो amd और nvidia जो है ये ओनली प्लेयर बने बैठे पड़े हैं। और आप ये समझिए कि इसको एआई में क्यों यूज़ करेंगे ग्राफिक्स कार्ड? ग्राफिक्स कार्ड में पैरेलल प्रोसेसिंग बहुत अच्छी होती है, मतलब सीपीयू सीरियलाइज होता है और वो कॉम्प्लेक्स टास्क को अच्छे से संभाल लेता है। gpu खूब सारे छोटे छोटे टास्क बहुत आराम से संभाल लेता है। उसमें आप सुनते हो ना शेडर यूनिट्स, शेडर कोर्स कितने ज़्यादा होते हैं, कारण वही है कि वो पैरेलल ऑपरेशंस करने में मास्टर रहता है। तो सीपीयू रहता है, गाइड करता है और फिर पैरेलली में सब पचा जाता है डेटा। तो इसीलिए gpu और सीपीयू अभी भी सुपर कंप्यूटर्स में होता था। डेडिकेटेड चिप्स आते हैं लेकिन वो उतना नहीं है, मतलब अभी भी मार्केट में काफ़ी बोलबाला है gpu का, का। तो हिसाब यही समझिए। और रिसेंटली मार्केट में एक ओपनिंग हो गई जो पैंडमिक से gpu क्राइसिस ट्रिगर हुआ था कि पैंडमिक के टाइम में काफ़ी लोग हड़बड़ा गए। बात ये था, हड़बड़ा ये गए कि काफ़ी लोगों ने ये कर दिया कि अपना ऑर्डर घटा दिया। अब ऑर्डर जैसे घटाया तो सिलिकॉन फैब्रिकेशन में हर चीज़ का प्री ऑर्डर रहता है, तो कंपनी उसको रीशफल कर देती है, क्योंकि वो खाली कभी नहीं रखना चाहिए उनका फैक्ट्री को, एकदम ऑलमोस्ट 99% पे यील्ड रखते रहते हैं कि मतलब जितना हम बना सकते हैं बनाते हैं, सिर्फ थोड़ा ही कम रखते हैं ताकि मेंटेनेंस और ये सब किया जा सके। तो उन्होंने किया। अब रीशफल करने के बाद जब डिमांड बढ़ाएगा एक, तो उनका शफलिंग था ही नहीं, खाली स्लॉट्स बचे नहीं थे, और चूँकि उन्होंने ऑर्डर कम कर दिया था लटक गए। जैसे गाड़ी के मैन्युफैक्चर्स में आप सुन रहे हैं गाड़ी में चिप्स की कमी कैसे हो गई, बात है चिप्स की कोई कमी नहीं होने वाली थी, उन्होंने ऑर्डर घटा दिया था। अब ऑर्डर घटा के दोबारा बढ़ाने में भैया फिर से वो पाइपलाइन में आपको आना पड़ेगा, तो यही कारण समझिए लटक गए। ऐसा होता है ना, मतलब आप एक कतार में चल रहे थे, कतार छोड़ दिया आपने, फिर बोले नहीं जाना तो नहीं सर जी अब आप डायरेक्ट नहीं कट सकते, पीछे से आओ। तो ये बहुत बढ़िया गैप क्रिएट हो गया। और फिर क्रिप्टो हाइप जो आया आपका इथीरियम का, तो वो भी खूब बम बम मात्रा में, मतलब gpu खपत हो रहा था, मतलब हवा में गायब हो जा रहा था gpu, इतना स्पीड से बिक रहा था gpu. और वो डिमांड मार्केट में एक गैप है और डिमांड है, तो उसका फायदा ये है कि अगर आप कचरा भी रिलीज करते तो भी घुस जाता। तो intel बोला कि यही मौका बहुत बढ़िया है। तो मतलब अ, समझ लीजिए intel बहुत अच्छे से बैकग्राउंड में काम कर ही रहा होगा, एक दो लोग को रखा गया होगा, लेकिन जब ये मौका जो सामने आए तो हो गया कि नहीं यार अभी मौका बहुत बढ़िया है।
तो arc बनाया गया। तो बात है कि arc बहुत आ, मतलब समझिए कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट में आ रहा है, जहाँ amd जेन्युइनली कोशिश कर रहा है कि वापस अच्छा हो जाए, और nvidia मतलब nvidia का 2000 सीरीज़ उतना अच्छा रिलीज़ नहीं था, 1000 बहुत अच्छा था, 900 भी बहुत अच्छा था, 2000 जो था यानी आर टी एक्स को पहली बार उतारा गया था, आर टी एक्स मार्क वन, वो उतना अच्छा नहीं था। मतलब क्योंकि ये समझिए technology में हमेशा ये चिकन एंड एग सिचुएशन हो जाती है कि आपने रे ट्रेसिंग बना दिया, बात है किसी गेम इंजन ने इंप्लीमेंट ही नहीं किया, अभी भी नहीं है, अभी भी बहुत सारे गेम में ये नहीं है, रे ट्रेसिंग नहीं है। तो हिसाब बन जाता है कि जब किसी ने इंप्लीमेंट नहीं किया तो लोग देख ही नहीं पा रहे। आपने डेमो दिखा दिया लैब में सबको, आपने पूरा ट्रेलर में दिखा दिया, बात है सर गेम नहीं है तो फ़ायदा क्या है, तो उसके लिए कुछ टाइम लगता है। और प्लस हमेशा मार्क वन प्रोडक्ट हमेशा कचरा ही होता है। तो फिर उन्होंने मार्क टू बनाया, अब जाके 3000 सीरीज एक बहुत अच्छा मतलब कम्पिटिटिवली पावर हाउस है। amd का कभी अच्छा रेपुटेशन नहीं था, लेकिन वो भी कूद गए कि हार्डवेयर रे सपोर्ट हम आपको दे देंगे, सब चीज़ दे देंगे, जितना वो कर सकते हैं दे देंगे। और वो भी उतना अच्छा नहीं है जितना amd ये मतलब nvidia है। लेकिन जैसे amd जो है सीपीयू के दुनिया में भी वैसे ही था कि सब लोग उसे इंफीरियर intel मानते थे, लेकिन देखते देखते वो एक्चुअली आगे निकल गए। हिसाब वही समझिए कि आ, सब लोग को दिख रहा है कि amd का ग्राफिक्स डिवीजन भी बहुत मेहनत कर रहा है और जिस स्पीड से चल रहा है चांसेस है कि वो ओवरटेक शायद कर ले nvidia को। तो मार्केट बहुत कॉम्पिटिटिव है, तो इसमें घुसने के लिए intel शुरू से ही सब चीज़ डाल दे रहा है। मतलब इनका जो स्टार्टिंग gpu है उसमें हर चीज़ ये ठूंस दे रहे हैं, जैसे कि हार्डवेयर लेवल का रे ट्रेसिंग, मतलब जो मेन ग्राफिक्स यूनिट है वो तो है ही, लेकिन इसमें हार्डवेयर लेवल पे रे ट्रेसिंग दे रहे हैं ताकि ये नहीं हो कि आ, मतलब ये technology नहीं है। फिर आपका एवी कोडेक्स हार्डवेयर जो सपोर्ट दे रहे हैं, यानी कि ए वी वन का जो कोड सपोर्ट दे, ए वी वन आने वाले टाइम का कोडेक्स है, यानी कि आने वाले टाइम में आपका जितना वीडियो ऑनलाइन स्ट्रीमिंग होगा, इधर उधर होगा, वो सब ए वी वन का जनरली फॉर्मेट इस्तेमाल करेगा। और उसका डेडिकेटेड ये होने से, क्या बोलते हैं आपका समझिए, डेडिकेटेड चिप होने से, सिलिकॉन होने से फ्री में काम हो जाता है। ये आप समझिए, कई बार सुनते हैं लोग बोलते हैं कि अरे एप्पल के टैबलेट में वीडियो एडिट हो जाता है, कैसे एडिट हो जाता है? नॉर्मल Computer नहीं कर पाता तो उनके में कैसे हो जाता है, टैबलेट में कैसे हो जाता है? बात है डेडिकेटेड सिलिकॉन बहुत आराम से काम करता है, तो सबको क्यों नहीं डालते? बात है सिलिकॉन तुरंत थोड़ी बनता है। और जैसे आप nvidia का सिलिकॉन देख रहे हो तो कितना साल से पहले से बनाया गया होगा, अब जाके आपके हाथ में आ रहा है। तो वही समझिए कि जो कोडेक्स अपडेट होता है बहुत टाइम लगता है। और आप लोगों में से जिनका उम्र मेरे आसपास का होगा उनको पता होगा कि पहले आता था, आप डीवीडी प्लेयर खरीदते होंगे तो उसमें देखते होंगे ना, बोलता है H two six four supported, बहुत पहले आता था, मतलब अराउंड दस साल पहले के आसपास। एच टू सिक्स फोर क्यों था? उनको हार्डवेयर सपोर्ट देना था। तो शुरू शुरू में एच टू सिक्स फोर आप Computer में चला नहीं पाते थे क्योंकि उसके लिए बहुत सी पी यू यूज़ लगता था। लेकिन जब डेडिकेटेड आई सीज आने लगे, जो आपका सी पी यू में इंटीग्रेट कर दिया गया, जो आपका gpu में इंटीग्रेट किया, तब वो आराम से चलता है, कोई दिक्कत नहीं है। एच टू सिक्स फाइव भी ऑलमोस्ट उसी जैसा है, लेकिन उसका ए वी वन जो है, अभी अगर आप चलाएंगे ए वी वन, जैसे कि जिनके पास पुराना Computer है वो देखते हो कभी गलती से भी यूट्यूब में एच डी आर ट्रिगर कर दिए, एच डी आर चल नहीं पाएगा। जैसे मेरे पास A M D F X eight three fifty है, चल ही नहीं पाता है, डिकोड ही नहीं कर पाता है वो। तो हिसाब वही समझिए कि इस तरह का कोडेक्स इंजन दे देना बहुत लंबे समय के लिए इनको संतुष्ट कर देता है कि भैया हमारा जो मान लीजिए लैपटॉप ले ये ले, वो आराम से धो देगा सबको, टेंशन नहीं लेना है। तो बहुत हाई लेवल का वो दे रहे हैं। फिर डीप लिंक जो intel सीपीयू के साथ है, ये इनके पास आप देखते हो amd भी यही किया कि जो एड्रेसेबल बार सपोर्ट उन्होंने उतारा, जो कि वो आ, मतलब डेडिकेटेड उनके पास सीपीयू भी है, हार्डवेयर और gpu भी है, तो उन्होंने अपने में ये सबसे पहले उतार दिया। बाद में बोला कि हम इसे ओपन कर देंगे, ओपन कर ही देते क्योंकि वो ओपन स्टैंडर्ड है और मतलब समझिए मदरबोर्ड मैन्युफैक्चर भी कर सकते थे और ऑपरेटिंग सिस्टम भी कर सकता था, कर्नल भी कर सकता था, तो वो कर ही देते, लेकिन स्टार्टिंग में उनका एडवांटेज मिल गया। Intel के पास भी यही एडवांटेज, सीपीयू आधा से ज़्यादा लोगों के पास Intel का है, तो वो आराम से संभाल लेंगे उसको। तो हिसाब वही समझिए कि डीप लिंक सीपीयू से ये बहुत सारे चीज़ को पावर बैलेंस करें, और ये आप और हमारे लिए उतना मायने नहीं रखेगा, लेकिन लैपटॉप मैन्युफैक्चर के लिए उनकी चांदी चांदी हो जाएगी, क्योंकि लैपटॉप में पावर बजट बहुत लिमिटेड होता है। आप same GPU same graphics card लीजिए, वही डेस्कटॉप पे लगा दीजिए, वो उड़ने लगेगा, लैपटॉप में एकदम कचरा Performance देगा। ऐसा क्यों? पावर बजट नहीं है, तो पावर बजट को एक्टिवली मैनेज करना रहता है। भैया सीपीयू खाली बैठा है, उसका पावर हटा के gpu को दे दो, gpu खाली बैठा है सीपीयू को पावर दे दो। और हाँ, दोनों में से किसको प्रायोरिटी करना है, गेम चला रहा है वीडियो रेंडरिंग, वीडियो रेंडरिंग हो रहा है, अच्छा ये कोडेक्स इंजन को चलाओ भाई, gpu को फालतू का पावर मत दो, ये सब मैनेज करना रहता है। तो ये सब के लिए डीप इंटीग्रेशन चाहिए, Intel के पास है वो। और स्मूथ सिंक दे रहे हैं जो बटर जैसा चलने में मदद करेगा, क्योंकि इनका आइडिया था कि टेयरिंग जो हटाने के लिए कोशिश कर रहे हैं वो ठीक है एक हद तक, लेकिन कहीं ना कहीं ट्रेनिंग आ सकता है। टेयरिंग जो स्क्रीन टेयरिंग होती है, we sink on जैसे हम लोग करते थे पहले, तो बात है कि उससे अच्छा ऑप्शन है कि क्यों ना ये दो फ्रेम को खुद ब खुद डिस्प्ले इंजन में, यानी सिलिकॉन लेवल पे ये technology की बात हो रही है, वो दो इंजन को ब्लर कर देंगे ताकि वो उतना खराब नहीं दिखेगा, मतलब एकदम लाइन जो दिखता था वैसा नहीं दिखेगा। तो काफ़ी सारा technology के मामले में पेपर पे बहुत भरपुष्ट दिया गया, मतलब समझ रहे, बहुत सारा चीज़ दे दिया गया। डी एक्स ट्वेल्व सपोर्ट एकदम अनलिमिटेड लेवल पे है, तो एकदम भरपुष्ट मात्रा में फीचर्स दिए गए। तो बात करते हैं इसका Performance. शुद्ध भाषा में इनका Performance बहुत ख़राब है, शुद्ध भाषा में एकदम ख़राब है। मतलब आप इसको ए थ्री ट्वेंटी बात करें सिक्सटीन फिफ्टी से पिट जा रहा है, जी टी एक्स वाले में आर टी एक्स भी सीरीज़ नहीं छू रहा है, जी टी एक्स सीरीज़ से ही पिट जा रहा है। तो हिसाब ये समझिए कि अच्छा नहीं है। और इनका मेन इशू जो आ रहा है ना कि बहुत ज़्यादा अनयूज टेक डालती है, यानी कि ये चाहते थे कि हम ए थ्री ये arc थ्री निकालेंगे, arc फाइव निकालेंगे, arc सेवन निकालेंगे, ठीक है ये सब कर देंगे, लेकिन बात है सर जी आपका हॉर्स पावर नहीं है। आपने ये कोडेक्स इंजन दे दिया, वो कोडेक्स अभी कोई यूज ही नहीं कर रहा है मेन तौर पे, क्योंकि उसके लिए ऑपरेटिंग सिस्टम को तो उसको लिखना पड़ेगा, उसके लिए मतलब आपका प्लेटफॉर्म जो है, और उसके लिए जैसे ओ बी एस अगर उसे अच्छे से यूज़ करे तब ना उसका कोई फायदा हो, आपका वो सब है ही नहीं। बहुत सारा आपने technology डाल दिया, लेकिन जैसे मैंने बताया आर टी एक्स जब पहले आया तो कचरा ही था क्योंकि कोई यूज़ नहीं था। और आप लोग में से इसका उम्र काफ़ी पुराना होगा, पता होगा फिस एक्स करके nvidia एक technology के पीछे पड़ा हुआ था, कहीं नहीं गया वो, क्यों? क्योंकि गेम ने अडॉप्ट नहीं किया। तो आपके पास technology है, कोई अडॉप्ट नहीं कर रहा तो फायदा क्या है। तो बहुत ए आई एक्सेलरेटर जो उन्होंने दे दिया है, मीडिया इनकोडर दे दिया, वो सब अनयूज बैठा हुआ है। अनयूज का साइड इफेक्ट, सीपीयू तो आपने बड़ा बनाया, मतलब आपका जो सिलिकॉन है वो तो बड़ा है और उसमें एक बड़ा सेक्शन आपने खा गया है, ये सब technology पे। अब मेन जो हॉर्स पावर है वो उतना अच्छा है नहीं, तो साहब वही समझिए। और कोर लेवल पे इनका drivers बहुत ख़राब है, बहुत ज़्यादा ख़राब है, जो कि लोग थोड़ा हैरान है क्योंकि सर आप सीपीयू बनाते आ रहे हैं, सीपीयू का आप ड्राइवर बना के बैठे हुए हैं, तो आपको ड्राइवर में प्लस उसके अंदर आपका डेडिकेटेड gpu है, ऐसा नहीं है कि नहीं है, तो क्यों दिक्कत हो रहा है आपको? मतलब कोर लेवल पे स्टेबल नहीं है, कोर लेवल पे काम नहीं कर रहा है, मेन फंक्शंस नहीं काम कर रहे हैं, बस बहुत ज़्यादा बुरा आउटपुट आ रहा है। और सबसे ख़राब आउटपुट आ रहा है ओल्ड एपीआई पे। मैंने ये तीनों का जो एपीआई बनाया गया है वो है डायरेक्ट एक्स ट्वेल्व पे डेडिकेटेड है कि डायरेक्ट एक्स ट्वेल्व हम संभाल लेंगे, लेकिन बात है अभी भी सारे गेम डायरेक्ट एक्स ट्वेल्व नहीं है। बहुत गेम में आपको अभी भी टॉगल मिल जाएगा इलेवन या ट्वेल्व, तो आप ये समझिए अभी मेजॉरिटी गेम्स आपको आराम से टेन में मिल सकते हैं, तो वो सब बहुत ख़राब चलते हैं। तो डायरेक्ट एक्स नाइन और डायरेक्ट एक्स टेन का गेम अगर आप खेलना चाहते हैं, बैंड बच जाएगी कि भैया ये चल ही नहीं पा रहा है। तो हिसाब वही समझिए कि बहुत, और इनका आर्किटेक्चर इतना अनऑप्टिमाइज्ड है कि बिना री बार सपोर्ट के, यानी कि जो आपका पीसीआई बस में जो डेटा भेजा जा रहा है वो चंक को कम बेसी कर सकें, वो ओवरफ्लो हो जा रहा है। तो यानी कि अगर आपका amd का सिस्टम नहीं है जिसमें री एड्रेसेबल बार्स हैं, लटक जाइएगा। तो मतलब रियल वर्ल्ड Performance बहुत ख़राब है दाम के मामले से। अगर ये बहुत कम में उतार पाते चिप शॉर्टेज के टाइम में तब तो फ्री का बिक जाता, लेकिन अभी के टाइम में काफ़ी लोग का कि नहीं है, कोई फ़ायदा नहीं है। आपने दे दिया technology, लेकिन आपका जब ड्राइवर ही स्टेबल नहीं है, मेन लेवल पे चीज़ काम नहीं कर रहा है, तो हिसाब ये बनता है कि नहीं अच्छा है Performance शुद्ध मामले में। मतलब लैपटॉप्स इतने ख़राब है कि लोगों का दिमाग खराब है। जिनके पास ग्राफिक्स कार्ड वो चाइना से एक्सपोर्ट करवा के ले भी आए, वो भी सिर पीट रहे हैं कि भैया ये क्या उतार दिया intel ने। तो हिसाब से ये एकदम अच्छा नहीं, किसी भी मतलब हार्डवेयर भी छोड़ दीजिए और सॉफ्टवेयर भी छोड़ दिया, और दोनों का इंटीग्रेशन तो भगवान भरोसे है। तो ये थोड़ा ऑड बात है कि intel जैसी बड़ी कंपनी ढंग से ड्राइवर नहीं बना पा रही है। तो बात है रूमर्स के बारे में अब थोड़ा बात करते हैं। तो यहाँ रूमर्स है कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है इसमें पैसा बनाने से पहले, और ये तो सबको पता था मार्क वन कचरा होता है, ये नॉर्मल बात है, आम लोग समझते हैं। और आम लोग अगर ना भी समझें तो वो जितने लोग कंपनी चलाते हैं उन्हें पता है, तो ये कॉमन चीज़ है, ठीक है। तो बात है कि कितना टाइम लगे है, ये एक अनलिमिटेड मतलब थोड़ा सीरियस वाला बात हो जाता है। तो intel मतलब समझिए इसीलिए चीज़ उतारने से पहले ही बता देगा रोड मैप है हमारा, हमारा रो, ये रोड मैप और आप हमारे लिए नहीं है, ये रोड मैप है इन्वेस्टर्स के लिए, ये रोड मैप है बोर्ड पार्टनर के लिए, ताकि वो तैयारी करे, ताकि वो उस पर एक्चुअली कूदें कि ठीक है, जैसे आसूस हो जाए कि हाँ भाई हम एक्चुअली अब intel का ग्राफिक्स कार्ड बनाएंगे, जैसे वो nvidia और amd का बनाते हैं, क्योंकि उनको देखना हो ना कि नहीं सर आपका फैब के जैसे हम, हम आपके लिए पूरा डेडिकेटेड पाइपलाइन बनाए और आप पता चला अगले दिन निकल लिए, हम तो लटक जाएंगे। तो इसीलिए हर कंपनी मांगती है कि आप हमें पाइपलाइन दिखाओ, पाइपलाइन दिखाओ सर, एक, एक से काम नहीं चलेगा, आप दिखाओ कि आप इसको तो खूब बनाओगे ही और इसके आगे का भी आपका प्लान है। तो उन्होंने दिखाया कि अभी अल्केमिस्ट है, इसके बाद बैटल मेज पे काम चल रहा है, ये मतलब अल्केमिस्ट बन चुका है, चिप्स जो है बन चुके हैं अल्केमिस्ट के, बैटल मेज जो है अंडर कंस्ट्रक्शन है, और उसके आगे सेलेस्टियल करके है, फिर ड्रूइड करके, ऐसे ये amd भी यही करता है, intel भी, मतलब सीपीयू डिवीजन भी यही करता है, ये कॉमन चीज़ है। अ, मतलब अगर मैं एग्जांपल बताऊँ, जब मैं ग्राफिक्स कार्ड ले रहा था तो उस टाइम था पैस्कल सीरीज़ कहा जाता था टेन सीरीज़ को, लॉन्च नहीं हुआ था लेकिन अनाउंसमेंट था, जैसे यहाँ अनाउंसमेंट ऊटपटांग नाम का देख रहे हैं, वहाँ था पैस्कल आएगा, पैस्कल के आगे था वोल्टास आएगा, वोल्टास उन्होंने रिफ्रेश कर दिया, यानी कि आर टी एक्स लॉन्च करने के चाहिए वोल्टास को हटा दिया, वोल्टास सिर्फ गया आपका इसमें क्या बोलते हैं डेटा सेंटर में सिर्फ गया। तो ये कॉमन चीज़ है ऐसे बनाना। तो बात है कि बैटल मेज में भी दिक्कत आ रहा है, क्योंकि अब समझिए कि ये तो मास प्रोडक्शन छू रहा है, ये लिटरली ये मतलब समझिए इस पर काम चल रहा है, तो बात है कि इसमें भी डिज़ाइन फॉल्ट आ रहा है। और आर्कमिस्ट कब कब बन के बैठा हुआ है, ये यानी फिजिकली बना के बैठा जा चुका है, ये लॉन्च कर सकते हैं अभी भी, लेकिन कर नहीं रहे हैं क्योंकि ये डिले करना चाह रहे हैं ताकि ड्राइवर फिक्स कर सकें, और इसमें बहुत ज़्यादा फॉल्ट आ रहा है।
बहुत ज़्यादा फॉल्ट आ रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रहा है। यानी कि ये intel के पास रखा हुआ है इन्वेंट्री में, लेकिन वो उनके हिम्मत नहीं हो रही कि वो मैं दे दूँ किसी बोर्ड पार्टनर को या लैपटॉप मैन्युफैक्चरर्स को कि भैया आप इसे इंटीग्रेट करो। तो लिटरली इनका डिले करके देखना चाह रहे थे कि ठीक हो जाए, ठीक हो जाए। उनको शुरू शुरू में लगा था एक दो महीने में काम हो जाएगा, लेकिन जितना वो खुदाई कर रहे हैं पता चला बहुत ख़राब पाइपलाइन है। और बैटल मेज में जब डाउट होने लगा कि भैया बैटल मेज भी सही नहीं है, मतलब इसका हार्डवेयर ही गड़बड़ा है, और ये समझिए अभी सिलिकॉन लेवल पे इसकी डिजाइनिंग कर रहे हैं और इसी में गड़बड़ आ रहा है, तो भरोसा एकदम हिल गया है। तो हिसाब वही समझिए। और कूदे जितना हो हल्ला से कि हम ये भी कर देंगे वो भी कर देंगे, हम आपका बेस्ट कोडेक्स इंजीनियर, सर आपका गेम तो चल नहीं रहा है, आपका वीडियो कोडेक्स का मैं क्या करूँ, आपका बहुत अच्छा है, मैं स्ट्रीमिंग कर सकता हूँ, लेकिन जब मेन काम ही नहीं हो रहा तो मैं स्ट्रीमिंग करके क्या करूँ, गेम मेरा चल नहीं रहा, मैं स्ट्रीमिंग करके क्या करूँगा। तो हिसाब वही रहा कि कंपेटिटिव है ही नहीं ये कंपटीशन में, यानी कि amd और nvidia के अगेंस्ट में खड़े होने लायक नहीं है, तो फिर फ़ायदा क्या होता है। और सबसे बड़ा बुरा बात जो होता है कि स्टॉक होल्डर्स अब इसको कंट्रोल करते हैं। अब आप बोलेंगे स्टॉक होल्डर्स का कंट्रोल कहाँ से आता है? अगर आप किसी भी कंपनी का बहुत बड़ा स्टॉक खरीद कर रखते हैं, आपका कंट्रोल अथॉरिटी आती है, यानी कि आप एक्चुअली उनको बोल सकते हैं भैया ये तुम्हारा प्रोडक्ट पाइपलाइन प्रॉफिट नहीं दे रहा है, इसको बंद करो। इसीलिए इलॉन मस्क कभी भी स्पेस एक्स को खोला नहीं है, उसको पता है कि जैसे ही स्टॉक मार्केट छुआ स्पेस एक्स को फ्री का मर जाएगा, क्योंकि स्पेस एक्स में जितने भी चीज़ बन रहे हैं लंबे लंबे प्रोजेक्ट्स हैं, पाँच साल बाद फायदा होगा, दस साल बाद फायदा होगा, क्या पता पंद्रह साल बाद हो, तो वो तो कंपनी करने ही नहीं देगी। स्टॉक मार्केट लिटरली आपको जेल भेज सकते हैं कि नहीं आप हमारे स्टॉक मार्केट का पैसा डुबा रहे हो, लाइक है रूल सब है। तो इसीलिए स्टॉक होल्डर्स को एक समस्या बन जाता है कि वो तो चाहते हैं नहीं देखिए सर हमने आप में पैसा डाला है, आप हमारा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट दिखाइए, तो वो कितना साल रुक सकते हैं। मतलब ऑब्वियसली इतने बुड़बक नहीं होते और इतनी बड़ी बड़ी कंपनी में लगा रहे हो, इतने बुड़बक नहीं होते कि हाँ भैया हमने आज लगा ला अगले महीने बजे, नहीं भैया अप डाउन होता है, और पेंडेमिक ने तो अच्छे अच्छों को डाउन कर दिया, तो थोड़ा ऊपर जाना चाहिए। अब रहा बात की <laughs> intel का रेपुटेशन भी बहुत ख़राब चल रहा है। पहली बात तो amd से पिट गए, दूसरी बात एप्पल ने सीधे हाथ ही धो डाला, तो ये सब रेपुटेशन के मामले में बहुत फ़र्क पड़ता है, और रेपुटेशन सबसे ज़्यादा फ़र्क पड़ता है स्टॉक मार्केट पे। तो ये मामला एक सीरियस वाला बात हो जा रहा है। अब बात है इसको बनाने में पैसा तो बहुत लग रहा है ना, मतलब भले आप इसको नहीं बेचें लेकिन पैसा तो गया ना सर, पैसा तो गया ना, यहाँ तक पहुँचने में पैसा तो आपका फ्री का चला गया। तो बात है कि बहुत पैसा गया। और प्लस फैब स्पेस, ये पहले प्रॉब्लम नहीं होता लेकिन अब प्रॉब्लम है, क्योंकि intel अपने आप को दो हिस्सों में बांट चुका है। पहला है जो डिज़ाइन करता है, दूसरा है जो मैन्युफैक्चर करता है। मैन्युफैक्चर बोल रहा है कि भैया हम किसी और को भी मैन्युफैक्चर, मतलब हम टी एम सी को भी भेज सकें, हम सैमसंग को भी भेज सकें। बोले ऐसा क्यों करेंगे, दोनों के पास तो अपना फैब है। बात है कि अगर ओवर मतलब हो जाता है, ओवर डिमांड हो जाता है, वो सप्लाई नहीं कर पाते, वो intel के पास आएगा। intel हमारे लिए, आप जैसे मान लो सैमसंग का बहुत मेमोरी चिप बिकता है, intel के पास आ जाता है, एक काम करो यार हमारे लिए बना दो, या एक्सनोस हम बना रहे हैं, हमारा चलने लगा है एक्सनोस और डिमांड कम पड़ा, एक काम करो तुम और बना दो, या किसी भी और कंपनी का। तो अब बात होता है कि वो जो फैक्ट्री बनाए हैं, बनाने वाले हैं, जो यूएस में नया बन रहा है, उस पर बात अब अब उसमें समझ रहे बहुत लोगों का नज़र लग गया। तो अब बात है कंपनी को खुद ही से कम्पीट करना पड़ेगा। जैसे कि सैमसंग का एक ऊट पटांग फ़ोन में ओलेड जो है वो सैमसंग का नहीं है, मतलब सैमसंग के फ़ोन में सैमसंग का ओलेड क्यों नहीं है? बात है उनकी बिडिंग करनी पड़ती है और बिडिंग में हार गई सैमसंग की मोबाइल टीम, हार गई सैमसंग सेमीकंडक्टर से। तो ये सब होता है। तो बात वही रहती है कि जो फैब स्पेस है और जो पैसा है इसको बहुत ध्यान से लेना, खर्च करना पड़ेगा।
अब आप कंपनी के अंदर से देखें तो उनका होगा कि भैया इस पर हम डाल रहे हैं, आपका आर्कमिस्ट कचरा निकला ठीक है, लेकिन बात है बहुत ज़्यादा कचरा निकला। दूसरा कि अब आप कह रहे हो बैटल मेज में भी फंडामेंटल फ्लॉ है, या तो इसे बहुत डिले किया जाए या तो इसे ऑलमोस्ट फिर से स्टार्ट से बनाया जाए, और कहाँ से उतना पैसा आएगा। और रहा बात कि आप अदर्स मनी मेकर्स को आप यूज़ कर सकते हो, तो ये Rumour है जो कि सीरियस है, मतलब सीरियसली लिया जा रहा है कि intel इसको स्वाहा कर सकता है। जैसे कि intel ने रिसेंटली ऑप्टेन को स्वाहा कर दिया, ऑप्टेन पूरा लाइनअप स्वाहा, खत्म, दी एंड। तो अब बात करते हैं भविष्य में क्या होगा। तो हिसाब ये समझिए, ज़रूरत के मामले में gpu स्पेस में कंपटीशन होना सबके लिए फ़ायदेमंद है। तो ये बहुत बहुत बड़ा कंप्यूटेशनल प्लेटफॉर्म है, इसलिए बोल रहा हूँ कि ये आम लोगों की मिसकंसेप्शन है समझना कि आ, मतलब gpu सिर्फ गेमर्स करते हैं। वहाँ से गाड़ी खुलती है, nvidia वहाँ से गाड़ी खोला, लेकिन अब जो सुपर कंप्यूटर्स में उसका कॉन्ट्रैक्ट से आता है वो कहाँ से आता है, वो gpu का बड़ा भाई बना रहा है। तो gpu तो बनाओगे तब ना उसका बड़ा भाई बना पाओगे। तो हिसाब वही समझिए, कंपटीशन मार्केट में घुसने के लिए gpu अच्छा बनाना पड़ेगा और उससे जितनी एक्सपीरियंस मिलेगी, जितनी नॉलेज मिलेगी, जितनी drivers मिलेंगे, वही आपका आगे ले जाएगा। तो इसीलिए ये बनाना मतलब फ़ायदेमंद है पूरे Computer इंडस्ट्री के लिए, ऐसा नहीं कि सिर्फ गेमर्स के लिए, पूरी Computer इंडस्ट्री के लिए। और कंपटीशन हर चीज़ के लिए अच्छा होता है। अब हिसाब ये समझिए कि इसमें अब बात है कि अगर intel इसे कैंसिल करता है तो उसको बहुत भारी नुकसान होगा क्रेडिबिलिटी पे। क्रेडिबिलिटी ये समझिए कि कई बार एप्पल का स्टॉक क्यों चलता है जबकि एप्पल के प्रोडक्ट्स उतने अच्छे नहीं होते, या प्रोडक्ट्स में फॉल्ट्स आने लगते हैं, या ऐसा आता है कि भैया आपका हम स्क्रीन खोल रहे हैं, स्क्रीन क्रैक कर जा रहा है, या कीबोर्ड पर धुआं पड़ जाता है तो कीबोर्ड ख़राब हो जाता है, राइट टू रिपेयर में जितनी बार लेजिस्लेशन आता है आप लड़ने लगते हो, फ्री का हार जाते हो, तो को भी तो भी उनका स्टॉक क्यों ऊपर जाता है? क्रेडिबिलिटी उनकी बहुत हाई है, उनका नाम में वजन है। तो नाम में वजन एक दिन में नहीं बनता है, उसे कमाया जाता है, और उसमें आप जितने फेल प्रोडक्ट्स एक्सेप्ट करते जाओगे वो नाम थोड़ा सा डिप होते जाएगा। और कभी ना कभी आपका फेल होगा, ऐसा कभी नहीं होने वाला कि आपका कोई फेल प्रोडक्ट नहीं होगा। लेकिन होता ना कि मतलब आप सौ में एक फेल करो कोई प्रॉब्लम है, लोग बोले अरे होता है, लेकिन अगर आप सौ में दस पंद्रह फेल करने लगो तो थोड़ा लोग सौ में पचास फेल करो भाई आप तो भगवान भरोसे चल रहे हो। तो वही वाली बात है, क्रेडिबिलिटी के लिए ज़रूरी है कि Intel ARC चल सके, क्योंकि Intel Itanium <laughs> में भी कूदा था, फ्री का गायब हो गया। तो ये अगर आपको नहीं पता है तो समझ लीजिए, intel जैसी कंपनी कूदी थी कि ये एक्स एटी सिक्स का रिप्लेसमेंट होगा, Itanium में कूदे थे, स्वाहा हो गया। और इस तरह का बहुत नुकसान हुआ था intel को, बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था। तो हिसाब वही समझिए कि intel ऐसा नहीं कर सकता कि हमने इसमें भी कूदा इसमें भी पिट गए, इसमें भी कूदा इसमें भी पिट गए, और ये बहुत बहुत सीरियस मुश्किल बन जाएगा, क्योंकि क्रेडिबिलिटी अगर घटते गई तो कल को अगर ये कुछ नया बनाना भी चाहते हैं तो उसके लिए कैपिटल रेस किया जाता है, यानी कि वो इन्वेस्टर्स के पास जाकर बोलते हैं कि हमें थोड़ा पैसा दो, तो इन्वेस्टर नहीं सर जी आपसे जो होता है वही करो, आप कुछ एक्सपेंड मत करो, आप बार बार बंद कर देते हो उसको। तो आप समझ रहे हैं, अभी कल को लटक जाएंगे। और आने वाले टाइम में डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो हर कंपनी के लिए ज़रूरी है। अगर वो सिर्फ एक ही प्रोडक्ट बनाती है तो फ्री का गायब हो सकती है। Uh, क्योंकि जैसे intel है, सीपीयू बना रहा है, ठीक है, सीपीयू में दादाजी है, लेकिन उसमें amd आ गया, एक्स एटी सिक्स में ही amd आ गया, बाकी सब में आर्म घुस गया, ले भैया अब इनका तो मार्केट ही श्रिंक करने लग गया। और अगर ये gpu भी नहीं कुछ बना पाते और gpu कंप्यूट पे नहीं कैप्चर कर पाते, इनके पास रहेगा क्या? आप कहोगे सर्वर उबर, अरे भाई वो घट तो रहा है ना, एक तरफ से आर्म ले रहा है, एक तरफ से amd ले रहा है, ये तो घट रहे हैं। तो हिसाब समझिए कि इनके सर्वाइवल के लिए लॉन्ग टर्म में, शॉर्ट टर्म की बात नहीं कर रहा हूँ, पाँच साल की बात नहीं कर रहा हूँ, पच्चीस साल में बात कर रहा हूँ, इनको चाहिए कि भाई हम चार पांच चीज़ और क्या, क्योंकि इन्होंने मोबाइल में कूदे थे और पिट के छोड़ दिए, मोबाइल में घुसे पिट के छोड़ दिए, Itanium में घुसे पिट के छोड़ दिए, हर चीज़ को सर आप छोड़ते जाइएगा तो फिर एक होता है ना एंड में बोला देखो तुमसे सीपीयू बनता है तुम सिर्फ वही बनाओ, फिर लटक जाएंगे, ये सेल्फ फुलफिलिंग प्रोफेसी बन जाएगी, क्योंकि एक्सपैंड नहीं कर पाएंगे, पैसा नहीं रहेगा। तो इनके लिए ये बहुत कॉम्प्लेक्स डिसीजन होने वाला है कि आपको हर मामले में इनका लॉन्ग टर्म में फ़ायदा होगा अगर इनको अपने टीम पे और अपने काबिलियत पे भरोसा है, क्योंकि समझिए intel ने ही Computer बनाया है, मतलब intel है, हम हैं सर, हमने ही नींव रखी है जिस पे आप आज आर्म उछल रहा है, जिस पे आज nvidia उछल रहा है, जिस पे आज amd उछल रहा है, हमने नींव रखी है, हमने बनाया है सर, हमने आप सबों को खड़ा किया है। तो ऐसा नहीं है कि इनके पास काबिलियत नहीं है या टैलेंट नहीं है या एक्सपीरियंस नहीं है, है इनके पास सब कुछ। और अगर इनको अपने टीम पे भरोसा है, क्योंकि देखिए एंड में कौन करता है काम, आपकी टीम करती है, उन पे भरोसा है तो आप लगा सकते हो सर, हाँ पैसा जाएगा, लॉस होगा, शुरू का एक दो तीन साल आप फ्री का पैसा में आग लगाओगे, लेकिन उसके बाद आएगा। क्योंकि समझिए amd जब ने राइजन उतारा था, जो राइजन पूरा नया आर्किटेक्चर था, कचरा था, यूएसबी नहीं काम कर रहा था कि भैया उसमें बग है, और जो लोगों ने पहले लिया तो बहुत उनका खराब एक्सपीरियंस होता, लेकिन राइजन पे खटते एक खटते एक खटते एक खटते intel को बोला चलो यार हटो। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि कंपनी को अब एक बहुत कॉम्प्लेक्स चॉइस लेना है। पैसे के मामले में ये शॉर्ट टर्म में बहुत गलत है आग पे खर्च करना, लेकिन लॉन्ग टर्म में बहुत फ़ायदेमंद होगा। और आप लोग जेन्युइनली लिखिए, आप लोगों को कितना पता था Itanium क्या है। तो ये समझना ज़रूरी है कि ये सिर्फ दो दादाजी जो टिके हुए हैं, और दो भी कहना गलत होगा, एक ही है, क्योंकि nvidia शुरू से लेकर अभी तक चल रहा है, और ATI था पहले, ATI को खरीद लिया गया amd के द्वारा। तो समझना ज़रूरी है कि मार्केट श्रिंक कर रहा है, तो इस और कैपेसिटी बढ़ती जा रही है। nvidia मतलब करोड़ों gpu सेल कर रहा है, आपको और हमें नहीं, सर्वर को, सुपर कंप्यूटर्स को, एआई ट्रेनिंग लैब्स को, तो वहाँ पे तो उनका पैसा छप रहा है। amd, ये amd भी वही कोशिश कर रहा है, उतना अच्छा नहीं है लेकिन कोशिश कर रहा है और उनका भी बिक रहा है। तो हिसाब वही समझिए कि आने वाले टाइम में gpu एक बहुत बड़ा कंप्यूट प्लेटफॉर्म है, उसे इग्नोर करना किसी भी कंपनी के लिए शुद्ध बेवकूफ़ी होगी। और बात बात पे आप कैंसिल करते रहेंगे, हर चीज़ आप में पिटते रहेंगे, तो क्रेडिबिलिटी इतनी घट जाएगी कि लोग बोलेंगे भैया आपको जो आता है बस वही करो, आप दाएं बाएं मत एक्सपेंड करो, और एक्सपेंड नहीं करेंगे तो सर्वाइव लॉन्ग टर्म में नहीं कर पाएंगे। तो देखिए आने वाले टाइम में क्या होता है। और मैं अभी आप लोगों को जज करने नहीं बोलूँगा, मतलब मार्क वन हमेशा कचरा ही होता है, आयरन मैन का भी मार्क वन देख लीजिए कचरा ही होता है, हिसाब वही समझिए, ये ये लाइफ है, ऐसे ही काम होता है। तो इनको ट्रस्ट करना होगा अपने टीम पे और अपनी कैपेबिलिटी पे। अगर कर पाते हैं तो आने वाले टाइम में हमें बम बम ग्राफिक्स कार्ड मिलेगा, नहीं कर पाते तो यही दोनों में लड़ते रहेंगे। देखिए और क्या होता है। बट याद रखिए कि ऐसा ही हुआ था आपका कैमरा की इंडस्ट्री में। नाइकॉन ने बात बात पे अपना सब प्रोडक्ट कैंसिल करते रहा। जैसे आपको पता भी है ये सब कौन सीरीज़ का है, अगर नहीं पता है तो वही बात है कि ये गोप्रो के अगेंस्ट उतरे थे, आ, मतलब टिक ही नहीं पाए, बंद कर दिया। फिर इन्होंने वन इंच उतारा मिररलेस के लिए, वो टिक नहीं पाए, बंद कर दिया, हर चीज़ बंद कर। अब उनका ब्रांड का वैल्यूएशन ही घटते चला जा रहा है। सर जी आप तो हर चीज़ बंद ही कर देते हो, मैं यहाँ पे भरोसा कैसे करूँ, लॉन्ग टर्म कैसे करूँ? तो हिसाब वही रहता है कि बंद कर देना हर चीज़ को या कैंसिल कर देना कंपनी के लिए उतना आसान नहीं है। और कई बार में नहीं करना चाहिए, क्योंकि जैसे अगर आपको उम्मीद है कि नहीं हमारी टीम अरे आज नहीं तो कल चमक जाएगा, तब आप कीजिए पैसा। लेकिन आपको है कि नहीं भैया हमारा टीम से कुछ नहीं होने वाला, तब बंद कर दीजिए। तो देखिए आने वाले टाइम में क्या होने वाला है, क्योंकि ये बहुत कॉम्प्लेक्स होने वाला है, आ, मतलब intel के लिए आने वाला कुछ साल, क्योंकि अगर ये दोबारा हुआ गड़बड़ हो जाएगा।
तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन Intel Arc GPU के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दिया दोस्तों, शेयर कर दो, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चले वो कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।